बॉर्णिंग दोस्तों तो कैसे आप सब लोग वेलकम बैक वर न्यू व्लोग तो आज हम लोग पौधे लेने आए हैं बहुत सारे तो यहां पे जो पौधे बेस्ट मिलते हैं वो अभी तक है भिलाई जो यह वाय ब्रिज देख सकते हैं आप इसके नीचे यहां पे पौधे बड़े जवर्दस मिलते हैं तो अभी हमारे कुछ पौधे सड़ गए थे तो अपन न्यू पौधे लेने आए हैं तो चलिए लेते हैं और आपको दिखाते हैं तो फ्रेंट्स यह रहा यहां पौधो का मार्केट कितने सुन्दर सुन्दर फ्लावर्स है अब देख सकते है फ्लावर्स है सारे तरह के पौधे मिलेंगे आप भी आके ले सकते हैं तो देखिए फ्रेंट्स कितने सुन्दर सुन्दर पौट भी है आप पौट भी ले सकते हैं और यहां के फ्लावर्स भी कितने सुन्दर सुन्दर आप देख सकते हैं सारे प्रकार के आपको पेड़ म तुम में मैं लिजर्ट को तो चपकल को बहुत को पर देख सकते हैं यह देखिए यहां पे भी है और फूल भी खिलते हैं देखिए यहां पर बी खिले इस पेड़ में पौदे में और ये भी बहुत सुन्दर है फ्रेंड्स कि यहां तुलसी मातज भी है यहां पे छोटी से भगवान जी भी रखे गए है पूजा के लिए फ्रेंड्स यह वाला पेड़ तो आपने देखा होगा हमारे घर में भी है और और भी पेड़ है हमें और भी चाहिए अब इसे घर की डेकोरेशन भी बहुत अच्छी होती है गर भी बहुत सुन्दर रहता है और घर का वातरवरन भी बहुत ही स्वास्त के लिए भी बहुत अच्छा है कि सीथा अक्सिजन आपको अपने घर से मिलने वाला है अगर आप पॉधे लगाएंगे डेकॉरेशन वाले आप वे यदेखें किते सुन्दा सुन्दा पॉधे हैं वहाँ पे भी हैं बड़े बड़े भी हैं यह देखिए इस साइड भी है यह देखिए फैंट्व फैंटा मूता रूट है फरेंट्स का देखिए तो फ्रेंट्स यहां पर ऐसी बहुत दुकान है और वाय शेप ब्रिज के नीचे लाइंसे यहां पर दुकाने हैं आगे तक भी है तो अभी हम लोग इस सौप में देखते हैं जो पौदा हमको पसंद आएगा फिर आपको दिखाते हैं यह देखिए पेड़ भी मिलेंगे हैं यहां पर बड़े बड़े तो जो पौदा हमको अभी चूस करते हैं वह आपको दिखाते हैं देखिए वहां से अंदर यहां पर सारे पौदों की अच्छे से खादावरन होती है यहां पर देख सकते बहुत चोटे-चोटे सुन्दर-सुन्दर पौदे हैं अब यही बड़े होके वहां पर लगाएं जाएंगे जो पौदे सड़ जाते हैं उनके बदले इन पौदों को रिप्लेस कर जाता है वो देखिए यहां पर खेती भी हो रही है खादावरन होनों यह सब खाद दले हैं बीच भी डल चुकी है यह देखिए पूरा लास तक है इतने सुन्दर ओर जी छोटा सा भाटा फ्रेंड्स यहां पर भाटा यह अपने घर के लिए उगा रहे हैं यह बेचने के लिए नहीं है बैगन यहां पर कुवां भी है यह पपीता का पेड़ है शायद और वहां से ट्रेन भी जारी है यह पट्री से पीछे इस तरफ है ब्रिज के नीचे सब अपना ऐसे घर टाइप का बना के यहां पर रहते हैं और यह कुवां है ध्यान से आईए गा दोस्तों गिर जाता हो अन्हां की आइए की का दोस्तों अफंसा लग रहे न कोई किड़ा है यह पौधा है यह बहुता सा यह बेचने के यह यह आप आईए जो पौधा आपको अपने घर के डेकोरेशन के लिए पसंद आएगा वो आप ले सकते हैं रेट भी कम हो जाएगा फ्रेंड्स अभी हाँ रेट ज्यादा था तो हमने सोचा और भी दुखानों में एक बाप पूछ लें कि इसका रेट सही है कि नहीं है तो अभी हम लोग और भी दुखान में जा रहे हैं और त्वरेश डेकोरेशन करे करके रखें हैं अपने शॉप्सको ये लोग आप तरह है कि देखिए टिन कितना अच्छा डेकोरेशन किया गया यहां पर हैंगिंग पॉड्स से यहां पर सारे तरह के फ्लावर्स हैं यह देख सकते कितने सुन्दा सुन्दा फ्लावर्स हैं यहां पर इसका कलर कितना ब्राइट है मैं आपको बता रहा हूं यह कैमरा के वज़े से नहीं यह रियल में भी बहुत सुन्दा दिखा है तुन यहां यहां पर देख सकते हैं रहें आच्छा सुन्दा सुन्दा लिक्रोरेटेड पार्ट है यहां पर पर ज gözुआ तरिके कितने सुन्दा उल हैं सुन्दा डेक्रोरेटेड वाले पॉट है कि देख लिजाए है यहाँ पर खाद भी है जिसको लेना हो ले सकते पौदों के लिए अपने मिट्टी के लिए हैं है कि यहाँ पर बहुत्त ब Capcom दोस्तों ये रिखिए डेकुरेटिव भी है आप अपने घर में भी रख सकते हैं इसे देख सकते हैं यह देखिए फ्रेंड्स हेंगिंग पॉट्स यहां पर रोज भी कितने सुन्दा सुन्दा है यह देखिए फ्रेंड्स कितने सुन्दा सुन्दा यह शायद बड़े भी होते हैं और बहुत बड़े होते हैं ट्री टाइप के बन जाते हैं तो फ्रेंड्स यहां वाटर ट्री भी है वाटर पौदे भी है यहां पर जो पानी में किलते देखिए फ्रेंड्स में को स्नेल लीग है यहां पर देखिए आप देख सकते हैं कैमरा में भी दीख रहा है वह देखिए की तो छोटा सा स्नेल है यह हील रहा है फ्रेंड्स यहां पर और भी फौदे हैं तो चलिए फ्रेंड्स इस दुकानों में पता करते है हमें जो पहुद़ आपको पसंद आएगा वो हम आपको दिखानेवाले है यहां अंदर में भी बहुत सुंदर सुंदर डेकॉरेशन किया गया यह देखिए यहां पे भी यह देखिए यहां पे भी हमें कैक्टस मिला चोटे चोटे वाव कलर्फुल कैक्टस फ्रेंड्स देखिए यहां सारे प्रकार की कैक्टस है अलग-अलग टाइपी कैक्टस देखिए फ्रेंड्स कलर वाले भी यह किते छोटे cactus है, यह आप अपने room में भी रख सकतें और rate यह देखिए पूदा जेब क्या वह रहे हैं पीछे हैं यहां पर bamboo tree है देखिए हम लोग उन्हुक्त जा चुके हैं पर अभी यहां देख सकते हैं और यहां धेख सकते हैं यहां पीछे भी बहुत खेती हुई है यहां सारे पौदों को अच्छे से उगाया जाता है फिर इससे सामने रख दिया जाता है बेचने के लिए यह देखिए यहां पपीता भी फले है यह वाला काहे का अब बेड़ वाई है इस अब हम लोग यह दो पौदे सेलेक्ट किये देख सकते हैं इतनी सुन्दर सुन्दर फ्लावर्स खिले इसमें और यह कैमरा मीनी रियल में भी बहुत सुन्दर कलर आ रहा है इसका देखिए फ्रेंड्स अब और दिखाते हैं जो हम लोग सेलेक्ट करने वाले हैं तो फ्रेंड्स अभी इस शॉप के बाजू मैंने यहां कुछ डेक्रेटिव आइटम्स देखें तो वो भी मैं आपको दिखाता हूं मैंने अब भी इस देखा इसे यह देखिए फ्रेंड्स अब मेरे पीछे इस यहां दुर्गा माता की मूर्ती कृष्ण भगवान की मूर्ती सारा तारक की मूर्ती है अंदर चलके देखते हैं एक बार अब फ्रेंड्स कितने सुंदर सुंदर है यहां पर कितनी सुंदर मूर्तिया है फ्रेंड्स अब भी आये दिखिए यहां पर कृष्ण भगवान जी की मूर्ती है बहुत सुंदर सुंदर भूले भगवान जी की मूर्ती है भूले ना जी की यहां पर पॉट्स भी है यह सब मिट्टी की है शायद देख लेते को तो फ्रेंड इस सब मिट्टी के पॉट्स है यह देखे फ्रेंड्स अला दिन वाला जी किता सुन्दर डेकोरेशन के समान है जिसे भी लेना हो आप आ सकते हैं तो फ्रेंड्स अभी हमने जितने पॉदे सेलेक्ट की हैं उसी को लेके अब हम घर जा रहे हैं तो मिलते हैं अगले वीडियो में अभी के लिए गुडबाई चैनल को लाइक करना शेयर करना सस्क्राइब करना और बैल आइकम दवाना मत भूलिएगा जिससे हमारी लेटेस व झाल वाचिंग वाचिंग झाल